बड़ी खबर का सीकर के फतेपूर से बड़ी खबर सामने आ रही है जहाँ पर सीकर में एक युवक को ठाने में हाथ बांद कर पीटने और उसके बाद तैसिलदार के मुर्गा बनाने का मामला सामने आया यहां तक की तैसिलदार द्वारा मुर्गा बनाने का वीडियो भी सामने आया है वीडियो में साफ नजर आ रहा है कि युवक को मुर्गा बनाया जा रहा है पूरा मामला जमीन विवाद से जुड़ा हुआ है CCTV फूटेज आप देख पा रहे हैं जानकारी के मुताबिक दादिया थाना इलाके का ये पूरा मामला है इसमें जमीन विवाद के चलते मुकेश नाम के युवक को पुलिस ने पकड़ा था युवक ने इसकी शिकायद कलेक्टर SP को की है वही फूटेज सामने आने के बाद कलेक्टर SP ने अपने अधिकारियों से जाच करवाने की भी बात कही है तो गुंडा गर्दी देखिए जरा एक बार फिर से यहां पर खाकी शरमसार्ग होते हुए जहां पर एक युवक को पकड़ा जाता है उसकी पिटाई की जाती है और उसे मुर्गा भी बनाय जाता है ये कौन सा लोकतंत्र है, ये कहां कानिया है, कौन सा कानून कहता है कि जब कोई भी पकड़ा जाए तो उसे मुर्गा बना दिया जाए, जमीन का विवाद था ये पूरा सायोगी संदीप हमारे साथ जूट चुके है संदीप कौन सा कानून कहता है कि अगर जमीन विवाद में किसी को पकड़े तो मुर्गा बना दे जाज कहां तक पहुँची है क्या कारवाई की जाएगे इन सभी पर बिल्कुल देखिए ये जिस तरह से पिडित में आरोप लगाया है कि वो बाही बेहन का जो है वो जमीन का विवाद है को नाना की संपती थी उसको लेकर के कहा ये जा रहा है कि पुलिस ने एक सो एकाउन में पहले जब बंद किया तो थाने में मारपीट की और उसके बाद तैसिलदार जब जहां फलेट में तैसिलदार रहते हैं रात को वहीं पर इसको पेस किया गया जहां पर पेस किया गया वहां पर ये जो है वो मारपीट होन अगर तेश्टन दार निसमें दूशी पाया जाता है तो निश्चितरूप से कारवाई की जाएगी और फुलीस नहीं मारपीट की है अगर टेखने में देखना है कि क्या कारवाई की जाती है इन सबी पर बहुत शुक्री आपका तमाम जानकारियों के लिए